Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी जुलाई 2023 सेशन में एडमिशन लेने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप बीएजी या फिर बीए ऑनर्स के किसी प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसके लिए Eligibility क्राइटेरिया क्या है, Fees क्या है, इसके बाद ये जो आपके Exam है वो सेमेस्टर वाइज होंगे या ईयरली वाइज होंगे, इसके बाद Exam कब होंगे, आपके असाइनमेंट कब सबमिट होंगे, इन सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो एडमिशन लेने से पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको एडमिशन पोर्टल पर आना है। एडमिशन पोर्टल पर आने के लिए आप IGNOU की वेबसाइट पर आकर भी एडमिशन पोर्टल पर आ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली भी आपको सर्च करना है गूगल पर IGNOU admission dot samarth dot edu dot in, तो यहाँ पर आप IGNOU के एडमिशन पोर्टल पर आ जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर प्रोग्राम इन्फॉर्मेशन में जाना है। आपको जो भी प्रोग्राम करना है सबसे पहले उस प्रोग्राम की सारी इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। जैसे कि आपको, आपको जैसे कि बीए करना है तो यहाँ पर आपको बीएजी सर्च करना है। इसके बाद यहाँ पर बीएजी का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पर ये बीए का ऑप्शन, आपको बीए सिंपल बीए करनी है तो यहाँ पर ये ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं कि बीए की Fees कितनी है, Eligibility, Eligibility क्राइटेरिया क्या क्या है और यहाँ पर कौन कौन से सब्जेक्ट यहाँ पर आपको मिलेंगे। इसके बाद अगर आप कोई ऑनर्स प्रोग्राम करना चाहते हैं, जैसे कि आप हिस्ट्री ऑनर्स, तो यहाँ पर आप बी ए एच आई एच डाल सकते हैं, तो यहाँ पर बी ए हिस्ट्री ऑनर्स आ जाएगा। तो आप जो भी ऑनर्स प्रोग्राम करना चाहते हैं तो यहाँ पर इसकी Duration, Medium, इसके बाद इसकी Fees क्या है, कौन-कौन से रीजनल सेंटर, स्टडी सेंटर में ये प्रोग्राम ऑफर किया जाता है, ये सारी डिटेल आ जाएगी। जब ये आप डिटेल चेक कर लेंगे, डिटेल चेक करने के बाद आपको एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन करना है। इसके बाद आपको फॉर्म फिल करना है। इसके लिए मैंने पहले से वीडियो बनाया हुआ, आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं। इसके बाद आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए एडमिशन के लिए, इसके लिए भी आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं। इसमें आपको बताया गया है कि एडमिशन टाइम पे आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए। इसके बाद स्टूडेंट्स का कहना है कि हमने किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन लिया, बीए के किसी भी प्रोग्राम में हम एडमिशन लेते हैं जुलाई 2023 सेशन में, तो जुलाई 2023 सेशन में अगर आप बीए के किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन लेते हैं, चाहे वो बीएजी हो चाहे वो बीए ऑनर्स का कोई प्रोग्राम हो, तो इसके लिए आपका जो Exam है वो सेमेस्टर बेस्ड होगा या ईयरली बेस्ड होगा। तो यहाँ पर आपके जो Exam है वो ईयरली बेस्ड होंगे। वैसे तो यहाँ पर आपका दो सेमेस्टर होते हैं साल में, पर आपका ये जो सेमेस्टर है वो सब्जेक्ट चूज करने के लिए होंगे, बाकी आपके Exam जो हैं ईयरली मोड में होंगे। क्योंकि यहाँ पर आपका जब आप एडमिशन लेंगे तो सेमेस्टर फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर आपको दिया गया है। तो स्टूडेंट्स को डाउट रहता है, स्टूडेंट्स कहते हैं कि शायद सेमेस्टर वाइज Exam होंगे, पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर सिर्फ आपको सब्जेक्ट दिए गए हैं यहाँ पर सेमेस्टर वाइज, बाकी आपके जो Exam होंगे वो दोनों सेमेस्टर यानी फर्स्ट और सेकंड दोनों सेमेस्टर के टोटल आपके आठ सब्जेक्ट होते हैं, तो आठ सब्जेक्ट के आपके Exam जो होंगे वो एक साथ होंगे।
अभी आप जुलाई 2023 सेशन में एडमिशन लेंगे तो आपके जो Exam है वो आपके जून 2024 में होंगे। इसके बाद Exam देने से पहले आपका एक Exam फॉर्म भरा जाएगा और ये जो आपका Exam फॉर्म है वो आपका अप्रैल और ये जो आपका Exam फॉर्म है ये मार्च अप्रैल 2024 में भरा जाएगा। Exam फॉर्म भरने के बाद Exam फॉर्म में क्या होता है, Exam फॉर्म में आपकी Exam Fees जाती है। जितने भी आपके Exam होते हैं तो दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट आपकी Fees लगती है। उसमें आपके Exam फॉर्म में आपका Exam सेंटर होता है कि कहाँ पर आप Exam देना चाहते हैं, किस सिटी में आप Exam देना चाहते हैं। वो फिल करने के बाद Exam फॉर्म भर जाता है आपका। इसके बाद आपके जून 2024 में Exam होंगे। इससे पहले आपको असाइनमेंट भी सबमिट करने होते हैं। तो आपको आठ सब्जेक्ट के जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं, आठ सब्जेक्ट होते हैं आपके बीए में या बीए ऑनर्स का कोई भी प्रोग्राम है, तो इन आठों सब्जेक्ट के आपको असाइनमेंट बनाने होंगे। अब ये असाइनमेंट क्या होता है, तो असाइनमेंट आपको यहाँ पर फाइलें बनानी होती हैं। जितने भी सब्जेक्ट हैं उसके लिए पहले आपको असाइनमेंट के जो भी क्वेश्चन पेपर होते हैं वो डाउनलोड करने होते हैं। तो इसके लिए आपको IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होता है। IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पर जब आप डाउनलोड के ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको असाइनमेंट दिया होगा, आपको असाइनमेंट पे क्लिक करना है। Then यहाँ पर प्रोग्राम वाइज आपको असाइनमेंट मिल जाएंगे। बैचलर डिग्री प्रोग्राम पे आपको आना है। इसके बाद यहाँ पर आपका अगर जुलाई 2023 का, इसके बाद अगर आपका जुलाई 2023 का एडमिशन है तो यहाँ पर आपको जनवरी 2023, जुलाई 2023 पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपके जो असाइनमेंट के क्वेश्चन पेपर है वो आ जाएंगे। वैसे तो अभी ये असाइनमेंट के क्वेश्चन पेपर अपडेट नहीं हुए क्योंकि अभी आपका एडमिशन स्टार्ट ही हुआ है। लगभग ये अक्टूबर नवंबर तक वेबसाइट पर अपडेट कर दिए जाएंगे। जैसे ये अपडेट होंगे आप असाइनमेंट बना सकते हैं। इसके बाद आपको ये जो असाइनमेंट है बनाकर कैसे बनाने हैं, किन पेज पर बनाने हैं, कौन सा पेन यूज़ करना है, कौन सी फाइल यूज़ करनी है, कंप्लीट प्रोसेस आपको मेरी वीडियो में मिल जाएगा। आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं। इन सभी वीडियो का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ऐसे आप असाइनमेंट बना सकते हैं। असाइनमेंट बनाने के बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको मार्च अप्रैल 2024 में ये असाइनमेंट सबमिट करने हैं। असाइनमेंट जब आप सबमिट करते हैं तो असाइनमेंट सबमिट करने के से पहले आपके रीजनल सेंटर की तरफ से असाइनमेंट सबमिशन की गाइडलाइन जारी होती है कि आपके असाइनमेंट ऑनलाइन सबमिट होंगे या फिर ऑफलाइन सबमिट होंगे। तो जो भी गाइडलाइंस होती है उसके अकॉर्डिंग आपको असाइनमेंट ऑनलाइन या ऑफलाइन सबमिट करने होते हैं। तो ये आपको सारा प्रोसेस करना होता है। जब आपका एडमिशन हो जाता है तो एडमिशन के बाद आपको असाइनमेंट सबमिट करने होते हैं। असाइनमेंट सबमिट करने के बाद इसके बाद आपको Exam देने होते हैं। Exam देने के बाद आपको री रजिस्ट्रेशन करवाना होता है नेक्स्ट ईयर के लिए, क्योंकि IGNOU में Exam से पहले भी आप री रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं नेक्स्ट ईयर में जाने के लिए। आपसे नेक्स्ट ईयर की Fees पहले ही ले ली जाती है। तो ये सारा कंप्लीट प्रोसेस होता है एडमिशन के बाद।
तो दोस्तों I hope आपको वीडियो समझ आई होगी कि आपको क्या क्या करना है। अगर आपने बीएजी प्रोग्राम में एडमिशन ले लिया है या फिर बी ऑनर्स के किसी प्रोग्राम में एडमिशन लिया है, आपके Exam कब होंगे। जुलाई 2023 का एडमिशन है आपका, तो आपके जून 2024 में Exam होंगे और मार्च अप्रैल 2023 में और मार्च अप्रैल 2024 में आपके Exam फॉर्म भरे जाएंगे, उसी टाइम आपके असाइनमेंट भी सबमिट होंगे। तो दोस्तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और video से related अभी भी आपको कोई डाउट है तो आप मुझे मेरे telegram Instagram पे फॉलो करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। धन्यवाद।